बच्चों जीपी का ये सवाल है, लेकिन आगे चल के जिस चीज़ में जो फंसाएगा उसका नाम है Quadratic इक्वेशन। इतनी गंदी Quadratic इक्वेशन इसमें बनने वाली है कि एक बार डाउट हो जाएगा कि हम सही कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो ये JEE Mains का पीवाईक्यू है और उसको देखिए दे रखा है इसने कंसीडर टू जीपीज, एक जीपी ये है, दूसरी जीपी ये दे रखी है, of 60 and n terms respectively. इस वाली जीपी के 60 टर्म्स हैं, दूसरे के एन टर्म्स हैं। And if geometric mean, geometric mean of all the 60 plus n terms is, और उसका ज्योमेट्रिक मीन गिवन है, देन उसके बाद में आपको जो वैल्यू निकालनी है, the summation of k equals to 1 to n k k into n minus k. यहाँ पे अगर k से स्टार्टिंग कर रहा है, k से n तक जा रहा है, तो जो वेरिएबल क्वांटिटी है वो k है, n कांस्टेंट है इसके लिए, ठीक है ना। तो इसको हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे पहले लेना पड़ेगा ज्योमेट्रिक मीन, जो कि इसने दे ही रखा है, तो इनका सबका प्रोडक्ट करेंगे। डायरेक्टली वही चीज़ लिखें जो दे रखी है, 2 की पावर 1, 2 की पावर 2 और 2 की पावर 3, और ये चला जाएगा कहाँ तक, 60 टर्म्स तक। जो 2 की पावर वाली टर्म्स हैं वो हैं गाइस इसमें 60, ठीक है। तो 2 की पावर 60 तक ये जाएगा, इसका प्रोडक्ट होना है। और दूसरी टर्म ये 4 जा रही है, 4 की पावर 1, 4 की पावर 2। एक बार मैं एग्जैक्टली वो लिख लेता हूँ जो कि जिस तरह से दे रखा है, फिर नेक्स्ट स्टेप में हम स्विच कर जाएंगे। तो ये 4 की पावर एन तक चला गया। तो हम करते क्या है, ज्योमेट्रिक मीन निकालने के लिए जितनी भी टर्म्स हैं उनका प्रोडक्ट होता है, ठीक है, और उसको उसी का एनथ रूट लेते हैं जितनी टर्म्स होती हैं। तो टोटल टर्म्स हो गई 60 प्लस एन, तो 60 प्लस एनथ रूट लिया जाएगा, राइट। तो इसको लेंगे 1 अपॉन सिक्सटी प्लस एन, ये भी ठीक हो गया। And this value is given equals to 2 to the power 225 divided by 8, ये वैल्यू गिवन है, है ना। अब बस इस पे वर्कआउट करना है। यहाँ से होना क्या है, यहाँ से हमें एन का वैल्यू निकलेगा, वो एन की वैल्यू हम इसमें प्लेस करने वाले हैं, ठीक है ना। और उसके बाद में इसको सिग्मा को सॉल्व करेंगे। तो ये जो नंबर है 2 की पावर 1 से 60 तक, ऊपर अगर पावर ऐड हो जाएंगे तो इसमें हो जाएगा, फॉर्मूला लग जाएगा sum of 60 natural numbers starting from 1 to 60, तो हो जाएगा 60 इंटू सिक्सटी वन बाई टू, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, इसका मैं क्या करूं, ये भी 4 है लेकिन ऊपर आएगा n into n plus one by two, इसको भी लिख दिया गया, राइट। इसके बाद में 1 अपॉन सिक्सटी प्लस एन, ठीक है, आ, की पावर ये लिख, ये वैल्यू गिवन है 225 बाई एट गिवन है, सारा सब कुछ दे रखा है, ठीक है ना। अच्छा, फटाफट अब हम काम करते हैं। तो 2 की पावर यहाँ पे हो जाएगा 30 इंटू सिक्सटी वन, राइट, इंटू इस पे मैं इसको 2 की पावर 2 करूँगा, क्योंकि यहाँ सब जगह आप देख रहे हो सब कुछ 2 की पावर में चल रहा है, तो हम पावर कंपेयर कराएंगे 2 की, ठीक है।
तो इसको टू की पावर टू लिखेंगे तो ये वाला टू कैंसिल हो जाएगा और इसमें आ जाएगा n into n plus one, perfectly right, है ना। इसके बाद में हम लिखेंगे यहाँ पे one upon sixty plus nth power, two की power two twenty five by eight, no problem, right. ये वाली पावर भी इसमें ऐड हो जाएंगी, ठीक है ना। तो ये इसके साथ में ऐड होना है क्योंकि टू की पावर में ही सारा, तो टू की पावर आएगा n into n plus one and plus this is thirty in thirty into sixty one, ये ये हो गया, ठीक है ना। और इसकी ये one upon sixty plus nth power है, तो अभी ये जो one upon sixty plus n power है ना, इसको हम क्या करेंगे, सिक्सटी प्लस एन पावर से रेज कर देंगे। रेज करने में क्या होगा, ये यहाँ से गायब हो जाएगी और ये पावर इस पे चढ़ जाएगी, ठीक है। तो वो मान लीजिए मैंने रेज कर दिया और इसका मतलब ये हो गया टू की power two twenty five by eight हो गया इंटू ये जो पावर है एन प्लस सिक्सटी इस पे चढ़ गई, ठीक है ना। मतलब इसको सिक्सटी प्लस एन पावर दोनों तरफ कर दिया, राइट, उस डिग्री से लगा दिया। अब यहाँ तक हम पहुँच गए। अभी जो मैं बात बता रहा हूँ आपको, सवाल तो मैंने सॉल्व किया ही हुआ है पहले से, तो आपके लिए इसलिए मैं बता रहा हूँ कि जब JEE Main में ऐसे सवाल आते हैं, लगता नहीं कि इसमें कोई गंदी सी Quadratic equation बनेगी और उसको सॉल्व करते समय वहाँ डाउट होगा कि यार मैं सही कर रहा हूँ नहीं कर रहा हूँ, है ना। वही चीज़ मैं बताना चाह रहा हूँ। सवाल में जो चीज़ें अंदर छुपी होती हैं वो दिखती नहीं है कई बार। हमने स्टार्ट किया इसको जीपी के क्वेश्चन से, लेकिन यहाँ जो जिस मेन पॉइंट पे फंसा आएगा वो है Quadratic equation. तो इसको क्या हम पावर कंपेयर करा दें, टू की पावर लिख देंगे, ये हो गया आपका n square plus n, n square plus n plus thirty. तो इसको ऐसे ही लिखते जाते हैं, अभी बाद में देख लेंगे इसका, equals to equals to and this is two twenty five, two twenty five by eight into n plus sixty. इसमें कोई समस्या नहीं है, ठीक है ना। अब हम एक काम करेंगे, इसको इधर इससे मल्टीप्लाई करेंगे और उसको पूरा Quadratic फॉर्मेट में सेट करेंगे। This is eight n square plus eight n हो गया, right, plus thirty into sixty one into eight हो रहा है, और यहाँ पे आ गया two twenty five n and plus this is two twenty five into sixty. कई बार तो ऐसा देखते हुए ये डाउट होने लगता है, यार ये क्या चक्कर हो रहा है, ये कहाँ ले जा रहा है, लेकिन ये सही जा रहा है, ठीक है ना। हम लोग बस इस सवाल में यही बात आपको देखने समझने की है कि सवाल हम जब स्टार्ट करते हैं ना, अगर हमारा हमने जो वर्कआउट किया है वो हंड्रेड परसेंट राइट है ना, तब आपको हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस इस बात का रहेगा कि हमने कुछ गलत नहीं किया, ठीक है ना। जो भी चीज़ आएगी इट मीन्स वो वैसा होना है क्वेश्चन में। This is called confidence, right. So This is eight n square, eight n square और एन जो है आपके यहाँ पे टू ट्वेंटी फाइव एन भी आ रहा है, ठीक है। तो टू ट्वेंटी फाइव और ये आ जाएगा माइनस का, तो पच्चीस माइनस टू सेवनटीन आएगा, ठीक है ना, माइनस का टू सेवनटीन एन। तो हमने इसको भी क्लियर कर दिया, सत्रह और आठ सेवनटीन ही होगा ना, सेवनटीन प्लस एट आठ सात पंद्रह एक, यस बिल्कुल ठीक लिखा है। सो दिस इज राइट। ये हमने एन क्लियर कर दिए और दूसरे नंबर्स ये वाले हैं, तो इसको मैं अभी ऐसे ही लिखता हूँ क्योंकि मल्टीप्लाई करूँगा तो फिर और ज़्यादा कैलकुलेशन बढ़ाएगा ये अननेसेसरी, ठीक है ना, into sixty equal to zero. अब इसको फिर और क्लियर करते हैं, एट एन स्क्वायर हो रहा है, माइनस टू सेवनटीन एन आ गया, और इसमें से कॉमन वगैरह आप देखूँ मैं क्योंकि मुझे सॉल्व करना है इसको पूरे को, तो थर्टी तो पूरे ही कॉमन आ रहे हैं, थर्टी एक कॉमन आ रहा है, थर्टी के बाद में और इनमें से कुछ दिख नहीं रहा मुझे, बस थर्टी कॉमन ले लेते हैं। तो सिक्सटी वन इंटू एट आएगा, एट ये आ गया माइनस का, यहाँ से टू ट्वेंटी फाइव, फोर फिफ्टी ये हो जाने वाले हैं क्योंकि थर्टी कॉमन में गया है, फोर फिफ्टी हो गया। थोड़ा सोच समझ के धीरे धीरे यहाँ पे जो काम करना होता है स्लाइटली देख, प्रॉपर देखते हुए करना पड़ता है। सिली मिस्टेक वाली जगह यही है, सिली मिस्टेक वाली जगह यही है जहाँ हम सोचते हैं कि अरे यहाँ तो गाड़ी तेज भगा दो, <coughs> ठीक है ना। तो यहाँ पे अपने को लिखने का एट आएगा और यहाँ थ्री आ गया, बस ये थर्टी एट आ गया, right. Now thirty eight into this is thirty into thirty eight, ठीक लिखा मैंने। अच्छा अब इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं, thirty eight into this three, this is eleven forty, ठीक है। तो ये नंबर आ गया guys four eight n square minus two seventeen n and plus का वन वन फोर जीरो। अब इसको देखिए आप, Quadratic है, सॉल्व करना है, एन निकाल के, एन निकाल के यहाँ प्लेस होना है, तब कहीं जाके हमारा काम बनेगा। और ये बड़ा गंदा मतलब लग रहा है कि ये क्या चीज़ आ गई पूरी की पूरी, ठीक है ना, क्योंकि जब फैक्टर्स देखेंगे तो ये सारे देखना पड़ेगा। अब आ जाइए फैक्टर्स पे फटाफट कि फैक्टर्स हम कैसे देखेंगे। हमें तो चाहिएगा टू सेवनटीन चाहिए, ठीक है ना। तो एट को तो मैं रखता हूँ ऐसे ही और वन वन फोर जीरो के फैक्टर्स ले लेता हूँ, टू फाइव ज़ा और सेवन आएगा, ठीक है, सेवन जा जीरो, फिर टू से डिवाइड किया, टू टू जा वन सेवन एट टू जा सिक्सटीन और फिर फाइव आएगा, आठ पाँच तेरह चौदह पंद्रह, थ्री से डिवाइड करेगा, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, वन फाइव बचा, ठीक है। इसके बाद में नेक्स्ट आ जाएगा आपका फाइव से डिवाइड किया, फाइव वन जब फाइव फोर फोर्टी फाइव नाइनटीन, तो ये सारे नंबर्स आ रहे हैं। इनको भी मैं ऐसे ही लिखता हूँ, two into two into three into five into this is nineteen. देख रहे हो गाइस, बहुत डिफिकल्ट है ये, इस कंडीशन में जो है ना बहुत डाउट होता है एग्जाम में। यहाँ पे तो अभी हम समझ पा रहे हैं, एग्जाम में बड़ा डाउट होता है कि यार कि ये क्या मतलब सही है क्या ये सब कुछ, जबकि ये सही है, ठीक है ना। अब देखिए फैक्टर्स की बात करें तो यहाँ पे अगर मैं ऐसा करूँ, क्योंकि मुझे ये जो ऑड नंबर है ना ऐसा कुछ क्रिएट करना है यहाँ पे, तो 19 के साथ में 19 के साथ में अगर मैं 5 को मल्टीप्लाई करूँगा बहुत ऊपर नंबर चला जाएगा। अगर नाइन थ्री जा करता हूँ मैं तो 57 आएगा और वो 17 है तो उसका कनेक्शन दिख रहा है, है ना। तो एक तो हम ये कर लें, 57 को एक अलग कर लें और इन नंबर्स को मल्टीप्लाई कर लें। फाइव टू जा टेन ट्वेंटी ट्वेंटी और ये कितने हो गए ट्वेंटी ट्वेंटी और एट वन ट्वेंटी, ये हो गए वन ट्वेंटी। और वन ट्वेंटी के साथ में अगर इसको ऐड करें तो पाँच दो सात वन, नहीं तो कुछ गलत हुआ है, फाइव यहाँ था, नाइन थ्री जा फिफ्टी सेवन सही है, फाइव टू जा ten twenty twenty into eight one sixty होता, अरे वन सिक्सटी होता भैया, ठीक है ना। तो ये सेवन हो गया, सात पाँच ग्यारह एक एक टू सेवनटीन एग्जैक्टली आ रहा है देखो, ठीक है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे एट एन स्क्वायर माइनस का वन सिक्सटी, वन सिक्सटी एन आएगा और माइनस का फिफ्टी सेवन एन आएगा प्लस वन वन फोर जीरो आएगा इक्वल टू ज़ीरो आएगा, ठीक है। <coughs> यहाँ पे पूरा पूरा सॉल्व करने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पे देख रहा हूँ मैं कि एट ही कॉमन आ रहा है, एट एन, तो यहाँ एन आएगा, एन माइनस ट्वेंटी आ गया, है ना। और अगर यहाँ से मैं माइनस का फिफ्टी सेवन कॉमन लेता हूँ तो भी माइनस एन माइनस ट्वेंटी आने वाला है। और इसने जो वैल्यू पूछी है उसमें एन, एन यहाँ पे दिया नहीं है, हालांकि एन तो यस नंबर, नंबर है ना, तो it's a natural number, natural number होना चाहिए, फ्रैक्शन में तो जाएगा नहीं, ठीक है। तो एन माइनस ट्वेंटी हो गया गाइस, और उसके बाद में आ गया eight n minus fifty seven, eight n minus fifty seven, इसको हम डिस्कार्ड कर देंगे, इसको हटा देंगे। एन की वैल्यू फाइनली क्या डिसाइड होगी, ट्वेंटी, ठीक है। तो जब एन ट्वेंटी डिसाइड हो गया, अब हमारा काम हो चुका है। अब वापस अब सिग्मा पे आना है, और जब एन आप डिसाइड कर चुके हो तो n is twenty guys, right. और इस पे वर्कआउट कर लेते हैं हम जल्दी जल्दी।
तो हम एक जो कहते हैं ना, जैसे मैं बार बार बोलूँ गंदी Quadratic equation, उससे हमें पास होना पड़ा, जबकि था क्वेश्चन प्रोग्रेशन का, sequence and series का था। तो यहाँ सिग्मा लगा रखा है इसने, sigma k equals to one to n, and इसको आप मल्टीप्लाई कर लो, के एन लिख लो, और के एन में जो आपको पता है ना एन आउटसाइड में जाएगा, ठीक है, तो एन कांस्टेंट है, इसकी वैल्यू निकालनी थी, अप टू एन तक जाएगी, के के एन माइनस और अब आएगा के स्क्वायर, तो summation of that is k equals to one to n and k square, ठीक है, तो इसको आप लिख लेंगे। अब ये क्या है, ये तो एन नेचुरल नंबर्स का सम हो गया। So this is the n into n plus one by two हमने लिखा, माइनस का ये होता है नेचुरल नंबर्स के स्क्वायर का सम, ठीक है, के स्क्वायर करा रखा है, तो n into n plus one two n plus one by six, ये सब फॉर्मूले सबको बच्चों को पता है अच्छी तरह से, ठीक है ना। तो आप क्या करो, अभी थोड़ा सा इसमें कॉमन वगैरह निकाल लो, बाद में वैल्यू पुट करेंगे उसकी। N n plus one by two, n n plus one by two बाहर निकाल लेते हैं, तो यहाँ से मिलेगा एन, और यहाँ से two n plus one, two n plus one, two common में गया थ्री बच गया, ठीक है ना, टू एन प्लस वन। तो हम वैल्यू भी रखना चालू कर देते हैं, यहाँ पे आएगी twenty, twenty one by two, ठीक है, और यहाँ पे वैल्यू एक बार क्लियर कर देता हूँ मैं, तब रख दूंगा, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है इतना फेयर किया जाए। Three n minus two n minus one divided by three, आप बोलोगे वहाँ तो रख दी, कोई बात नहीं, उसमें क्या है, ये हमें ये वह कोई सीबीएसई बोर्ड की कॉपी नहीं है जो कि चेक करके बताओ कि क्या प्रॉब्लम है, है ना। Three n minus two n में एन बचेगा, एन ट्वेंटी है, ट्वेंटी माइनस वन ये नाइनटीन हो गया, ठीक है, नाइनटीन डिवाइडेड बाय थ्री, तो ये सेवेंटी टाइम्स ये कैंसिल हो जाएगा, seventy into nineteen, nineteen into seventeen, ठीक है ना, सात थ्री सिक्स सेवन वन जा सेवन, सात छः तेरह, ठीक है, ज़ीरो। गाइस तेरह सौ तीस इज़ द आंसर, ठीक है। अब आपने एक चीज़ देखी इस क्वेश्चन में कि हम जैसे ही JEE Main का क्वेश्चन था 26 जुलाई 22 का ही है, लेटेस्ट क्वेश्चन है Shift 1 का, तो हमने इसको जीपी का क्वेश्चन समझ के किया, लेकिन इसने जो मशक्क़त करवाई है, माथापच्ची जो हमें करनी पड़ी, वो इसके Quadratic में करनी पड़ी।